हाई फ्रेंड्स वेलकम वैक टू दे चैनल आप सभी को एक वर फिर से आई एंटी हिंदी टेक चैनल में सुवागत है और सबसे पहले आप सभी को 26 जन्वारी कंतंत्र दिवस की धेर सारी सुव कामना है और बताओ जिले भी बेगेरा हो गया जरूर खाईएगा तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं UIDI अधार कार्ट के लेकर अपडेट की बारे में दोस्तों आप सभी को पता होगा कि हम लोगों का अधार कार्ट कहीं खोता है या फिर नस्ट होता है तो ऐसे में हम लोग ऑनलाइन डाउनलोड करवा कर कहीं मार्केट से प् पक्षित नहीं माना गया है और ऐसे में अगर आपके पास यह अधार कार्ड है तो लेगली तोर पर यह मानने नहीं हो सकता है जी हां दोस्तों बहुत बड़ा अपडेट निकल कर सामने आया है तो कौन से अधार कार्ड मानने होगा तो जो आप रीप्रिंट करवाती है आप सभी को पता होगा कि PVC कार्ड की 50 रुपिया देना होता है तब UIDI के तरब से आपके घर पे आपके हातों में PVC अधार कार्ड मिल पाती है अब ऐसे में काफी सारे लोग करती क्या है 20-25 रुपिया बचाने के चक्कर में मार्केट से प्लास्टिक वाला अधार कार्ड न नहीं माना गया है और ऐसे में आप लोगों से निवेदन है कि आप इन सभी चेकरों में ना पढ़के 5 इंस्टेंट अगर काम है तो ऐसे में तो आप लगा ही सकते हैं जैसे फोटो कॉपी वेगरा लगाती है लेकिन कोशिस करिए ये कि अगर आपका अधार कार्ड हो गया ह है चोरी हो गया है नस्ट हो गया है तो आप कोशिस करिए 20-25 रुपिया जादा ही लगेगा कोई दिक्कत नहीं है 10 रुपिया ही जादा लगेगा जैसे मार्केट में अगर 30 रुपिया में निकाल रहा तो आप 50 रुपिया लगा कर रीप्रिंट सिस्टम से आप PVC कार्ड ओर कर लेजे और इसमें कोई वाध्य नहीं है कि आप 10 रुपिया जाएगा पहले 15-20 दिन लगते थे लेकिन अब 7-8 दिन में भेज दिया जाता है और PVC वाला जो आधार कार्ड है वो आप खर बैठे आसानी से ओनलाइन रीप्रिंट कर सकती है जिसके लिए एक अलग से हम वीडियो बना दिये हैं डिस्क्रिप्सन बॉक्स में आपको सबसी उपर लिंक मिल जाएगा उस पर क्लिक करके जरूर वीडियो देखिएगा तो इस वीडियो में हमने अपडेट दी दिया है आप लोग वीडियो के नीचे कमेंट करके बताईए कि आपके पास जो अधार कार्ड है क्या ओफिसियल बाई पोश्ट भेजा गया है या फिर आपने मार्केट से प्रिंट करवा के रखा है मैं अपना बताओ तो मेरे पास PVC वाला भी है और रिप्रिंट किया हुआ अधार कार्ड भी है जिसके लिए 30 रुपिया देना पड़ता था वो मेरे पास पहले से ही सुरुवात में हिजर फ्री में आया था उस समय से ही मेरा वह अधार कार है और 50 रुपिया लगा कर मैंने PVC का था ओर्डर किया था वो मुझे मिल चुका है तो जरूर देखिएगा इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है और इस पर 2022 का प्रोसेस बिल्कुल सेम ही है आप सभी से निवेदन है कि ट्रिकी गौतम चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजेगा क्योंकि उस प फिर एक ने फीडियो में हमें दीजी इजाज चोटा सा वीडियो था लेकिन इन्फॉर्मेटिव था अंसीक्यूर माना जा रहा ऐसे में आधार कार्ड तो सुरक्षित आधार कार्ड को मगवाईए घर पे क्योंकि 10-20 रुपिया कहीं कोई बड़ी चीज नहीं है एक सुरक अत्रदीवा से एक जंडा तो पर्चेस करना बनता ही है जरूर पर्चेस करिए धन्यवाद